बिहार की शिक्षक भर्ती में बीएड अभ्यर्थियों की पात्रता से संबंधित माननीय सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट जजमेंट के बाद से पूरे देश भर के जो बीएड को लेते हुए शिक्षक भर्ती कंप्लीट हो चुकी है, अब उस पर खतरा मंडराने लगा है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अपने कोर्ट ऑर्डर में ये बातें मेंशन की हैं कि 2018 में 28 जून 2018 के उस नोटिफिकेशन के बाद से जितने भी एडवर्टीजमेंट या फिर उसके संबंध में स्टेप्स लिए गए हैं वो सब भी इनवैलिड करार दिए जाते हैं। आप इस पैरा के तीसरे लाइन में बातों को देख सकते हैं। इन सबको लेकर के और इसी पॉइंट को आधार बनाते हुए अभ्यर्थी पहले की भर्तियों को अब सुप्रीम कोर्ट तक चैलेंज करने लगे हैं। क्या है मामला, जानेंगे इस वीडियो में, अंत तक जरूर जुड़े रहेगा। अगर आप उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से जुड़े हुए हैं, इसके अलावा पश्चिम बंगाल वाले मामले से जुड़े हुए हैं, इसके अलावा मध्य प्रदेश से जुड़े हुए हैं, छत्तीसगढ़ से जुड़े हुए हैं, किसी भी भर्ती प्रक्रिया जो रनिंग में है या फिर पहले कंप्लीट हो चुकी है, तो आपके लिए ये वीडियो देखना बहुत महत्वपूर्ण है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इसी के क्रम में पश्चिम बंगाल से एक याचिका माननीय सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, पश्चिम बंगाल में 2020 में एक प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होता है। बीएड अभ्यर्थी उसमें चयनित हो चुके हैं। अब बीएड अभ्यर्थियों को बाहर कराए जाने के संदर्भ में 11 अगस्त को जो फैसला माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दिया था वो किस प्रकार से इंप्लीमेंट होगा, कैसे और कब डेट से ये प्रभावी माना जाएगा, इसको लेकर के प्रेयर किया गया है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, in these circumstances it is therefore most respectfully prayed that your lordship may graciously be pleased to, पहला पॉइंट देख सकते हैं, allow the present application and clarify the order date 11 August 2023 to make it clear about the position of all those B.Ed qualified candidates who have already selected in reference to the notification on 23 December 2020. The Secretary West Bengal Board of Primary Education, which notification is challenged before the Honorable High Court of uh, Calcutta in the writ petition number 1056 of 2023 and other similar writ petition pending therein. यानी कि पश्चिम बंगाल के जो डीएलएड वाले अभ्यर्थी हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल करके 2020 में जो यहाँ पर वेस्ट बंगाल के प्राइमरी एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा भर्ती की प्रक्रिया निकाली गई थी, जिसमें बीएड अभ्यर्थियों के एलिजिबिलिटी को पहले ही चैलेंज किया जा चुका है और रिट पिटीशन नंबर दिया गया है और इसके सिमिलर अन्य रिट पिटीशन है, उसमें बीएड अभ्यर्थियों की एलिजिबिलिटी को किस प्रकार से माननीय सुप्रीम कोर्ट जस्टिफाई करती है इस पर पूरा डिपेंड करेगा अन्य राज्य की भर्तियों के मामले भी। जैसे कि उत्तर प्रदेश का जो उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती है वो भी उसी अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह के नोटिफिकेशन के बेस पर था। और चूंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बिहार वाले जजमेंट में साफ शब्दों में लिखा है कि दो हज़ार अट्ठाईस के इस नोटिफिकेशन के बाद से जो भी एडवर्टीजमेंट है या फिर जो भी स्टेप्स उठाए गए हैं वो निश्चित तौर पर इनवैलिड उन्होंने करार दे दिया है। आगे पढ़ सकते हैं आप, Pass any such other order or direction which this honourable court deems fit and proper in facts and circumstances of the present case. तो ये मामले में जो फैसला आएगा वो सभी राज्यों की पहले की भर्तियों के लिए एक नज़ीर साबित होने वाला है। इसके अलावा जो पहले से ही बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा क्लैरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर किया गया है, उस पर भी चीज़ें क्लेरिफाई हो सकती हैं, क्योंकि जो बीटीसी के अभ्यर्थियों के वकील अपना पक्ष रख रहे थे, उन्होंने भी इसको लेकर के क्लैरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर करने की तैयारी में थे। उससे पहले बीएड अभ्यर्थियों के द्वारा ही क्लैरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर किया जा चुका है। तो ये सब कुछ देखना होगा कि पहली की भर्तियों को लेकर के माननीय सुप्रीम कोर्ट क्या रुख अपनाते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।